दोस्तों आज मैं उस सेटअप पे आया हूं जहां पर मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए थे, काइक, लोरीकेट और खास करके small conure, small conure king कह सकता हूं अहमदाबाद में, जो बल्क में कन्यूर बना, कन्यूर को प्रोड्यूस करते हैं और विथ क्वालिटी। क्वालिटी मैटर्स करता है दोस्तों, बिकॉज किसी भी हैंड फीडिंग फॉर्मूला से बच्चे को बड़ा किया जा सकता है या मदर फीड पे भी बड़ा किया जा सकता है, लेकिन आपको पता है मार्केट में दो हज़ार रुपये किलो कौन सा प्रोडक्ट आता है, तो उससे बड़े किए हुए अगर आपको कनूर चाहिए तो वहां पर मैं आया हूं और इस बार अस्सी कनूर्स है। और ना सिर्फ कनूर के बारे में बात करेंगे लेकिन कनूर की ब्रीडिंग प्रोग्रेस के बारे में बात करेंगे, क्योंकि आप लोग कनूर तो खरीद लेंगे लेकिन कनूर को खरीदने के बाद क्या करना है, आप भी ब्रीड करवाएंगे, आप भी सोचते हैं दो पैसे उससे कमाएं। तो फजल भाई से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप आइए हमारे साथ, हमारे दर्शकों को बताइए। तो बहुत बहुत आपका स्वागत है। तो दोस्तों फजल भाई का Pet Guruji पर फिर से स्वागत है, बिकॉज पेट गुरु पे तो बहुत सारा स्वागत किया। तो जी फजल भाई।
जी बिल्कुल, आप सभी का स्वागत है।
जी।
और आज हम जो बात करने वाले हैं वो कॉन्योर्स के ऊपर बात करेंगे। कॉन्योर्स के अंदर कौन सी कौन सी स्पीसीज है, स्पीसीज मीन्स कॉन्योर्स के कॉन्योर के अंदर कौन से कौन से आपको वैरायटी मिल जाएगी। और इसके अलावा कॉन्योर की ब्रीडिंग के बारे में हम बात करेंगे कि कॉन्योर का ब्रीड कब कराना चाहिए, उन्हें फीडिंग में क्या देना चाहिए, स्पेशली जो है आ, उनको किस टाइप का एनवायरनमेंट होना चाहिए ताकि वो लोग जो है वो बेस्ट ब्रीड करें, और इनफैक्ट ब्रीड करने के बाद भी आपका जो बर्ड है वो कंडीशन में रहे, ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो ये सारी चीज़ जो है वो हम डिस्कस करेंगे।
तो जी फजल भाई, थोड़ा सा ये मेरे को पहला जो कनूर है बहुत अच्छा लगता है, उसके बाद हम टॉपिक को और informative बनाएंगे। जी बताइए।
जी सबसे पहले ये ब्लू yellow sided conures है, और ऐसा मेरे पास दो फुल्ली टेम्ड कॉन्योर्स है। ब्लू येलो साइडेड एक ये रहा और एक जो है वो blue yellow sided same to same ये रहा। तो सबसे बेस्ट में बेस्ट अगर आप ब्रीडिंग पर्पस के लिए बात करें तो जो बेसिक म्यूटेशन है कॉन्योर्स के अंदर, वो हमारी बेसिक म्यूटेशन आएगी ग्रीन चीक कॉन्योर्स की, जो कि सबसे बेस्ट ब्रीडिंग रिजल्ट देता है। क्योंकि बेसिक म्यूटेशन है, जैसे कि आपने लव बर्ड में देखा होगा, बजीज़ में देखा होगा, जो ग्रीन म्यूटेशन है बजीज़ के अंदर, लव बर्ड के अंदर जो ग्रीन म्यूटेशन है वो सबसे अच्छा रिजल्ट देता है। तो जो बेसिक म्यूटेशन आएगी वो सबसे अच्छी रिजल्ट देती है और वो है ग्रीन चिक। ग्रीन चिक के अंदर आप सबसे ज़्यादा मैक्सिमम रिजल्ट की एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा अच्छा एग्स की क्वांटिटी और उसके अंदर की फर्टिलिटी और बच्चों को हैच करना, बच्चों को हैच करने के बाद उसको अच्छे से बड़े करके देना, वो सबसे ज़्यादा आपको मिलेगा ग्रीन चिक के अंदर। ग्रीन चिक के बाद आप नेक्स्ट पॉइंट पे जा सकते हैं, वो आएगा येलो साइडेड। अभी हम बात कर रहे हैं सिर्फ बच्चों को प्रोडक्शन के बारे में। येलो साइडेड के बाद अगर कोई अच्छा ब्रीडिंग में जाएंगे आप तो वो आएगा सिनामन और फिर आएगा पाइनएप्पल। ये चार हो गए बेसिक। इसके बाद अभी नई जो म्यूटेशन इंट्रोड्यूस हुई है मार्केट में, वो है ब्लू। ब्लू के अंदर भी ये चारों चीज़ें आपको मिल जाएगी। ब्लू के अंदर भी ब्लू ग्रीन चिक है, ब्लू येलो साइडेड है, ब्लू सिनामन है, ब्लू पाइनएप्पल है। तो ये चारों चीज़ें ब्लू के अंदर भी है और उनकी भी ब्रीडिंग जो है, जैसे कि मैंने आपको बताया, वो उसी तरीके से रहेगा। मैं आपको पर्सनली रिकमेंड करूंगा कि आप जब भी ब्रीडिंग के ऊपर लगाए तो ब्रीडिंग में आप दो म्यूटेशन को, यानी कि अलग-अलग म्यूटेशन को लगाए। जैसे जस्ट फॉर एक एग्जांपल कि आपने येलो साइडेड लगा दिया और उसके साथ साथ पाइनएप्पल लगा दिया, तो येलो साइडेड और पाइनएप्पल का जो आपको ब्रीड मिलेगा, जो कॉम्बिनेशन मिलेगा, सबसे पहले तो कॉम्बिनेशन अच्छा होगा। जो येलो साइडेड के हिसाब से जो कलर के अंदर जो इफेक्ट आना चाहिए, जो इन्हांस आना चाहिए, वो आपको मिल जाएगा पाइनएप्पल के अंदर भी। और इसके साथ साथ आपको वेराइटी ऑफ चिक्स मिलेंगे। जस्ट फॉर एक एग्जांपल कि भाई आपको अगर येलो साइडेड और पाइनएप्पल लगाए तो आपको येलो साइडेड भी बच्चे मिलेंगे, आपको पाइनएप्पल भी बच्चे मिलेंगे और कुछ मिक्स्ड वेराइटी में भी आपको मिल सकते हैं। मान लीजिए कि आपने yellow sided to yellow sided लगाया तो आपके मैक्सिमम जो चिक्स निकलेंगे वो येलो साइडेड के हैं। ठीक है, अगर आपको अगर कोई बेसिक एक ही म्यूटेशन के ऊपर काम करना है, जिस पर एक एग्जांपल आपको पाइनएप्पल पे ही काम करना है, तो फिर आप पाइनएप्पल टू पाइनएप्पल लगाइए। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि वैरायटी में निकले, बच्चों की क्वांटिटी, उसकी साइज़, उसका ग्रोथ, उसका कलर सब इन्हांस हो, अच्छा हो, तो आपको चाहिए कि आप अलग-अलग वैरायटी में लगाएं। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ।
तो चलिए दोस्तों, अब breeding cycle की ओर चले जाते हैं कि इनकी breeding cycle wild में किस तरीके से रहती है और उसको हम घर में कैसे अकोमोडेट कर सकते हैं।
मैं सजेस्ट करूँगा कि मिनिमम एक साल से पहले जो है वो आप कॉन्यूर्स को ब्रीड पे ना डालिए। वैसे नॉर्मली जो है एक से डेढ़ साल के बाद जब आप इनको ब्रीड पे डालते हैं तो आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेगा, यानी इनकी जो एज है वो हम एक से डेढ़ साल मिनिमम पकड़ के चलते हैं। और जब तक कि हम बात करें कि भाई कैप्टिविटी के अंदर, यानी कि हम जो घर में बर्ड रखते हैं उसमें और वाइल्ड में जो बर्ड है उसके अंदर, तो उनकी ब्रीडिंग का काफ़ी डिफरेंट रहेगा। डिफरेंट में ये है कि वाइल्ड में कोई भी बर्ड होगा वो ब्रीड करेगा अकॉर्डिंग टू अवेलेबिलिटी के हिसाब से कि भाई उनके पास खाना कितना अवेलेबल रहता है, फूड कितना अवेलेबल रहता है। नॉर्मली क्या होता है, रेनी season के बाद, बारिश की season के बाद फूड जो है वो पूरा जो है नेचर के अंदर फुल मात्रा में होता है, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में होता है, तो ज़्यादातर बर्ड जो है वो उसी टाइम पे ब्रीड करते हैं। लेकिन कैप्टिविटी के अंदर ये इशू नहीं रहता है। तो कैप्टिविटी के अंदर जो है वो आप इनका ज़्यादातर जब भी टेम्परेचर जो है वो अगर मेंटेन है, ह्यूमिडिटी अगर मेंटेन है, तो आप इनको अच्छा फूड देकर इनकी इजीली ब्रीड ले सकते हैं। यानी अगर आप इसको राउंड ईयर की बात करें, आप इसको राउंड ईयर इसकी ब्रीड ले सकते हैं और आती है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कॉन्यूर्स जो है बहुत ही अच्छा ब्रीडर है और बहुत ही अच्छा पेरेंट भी है, पालता भी बहुत अच्छे है बर्ड को। सो, एक मैं आपको एक और ज़बरदस्त सीक्रेट बताने वाला हूँ कि आपको अगर इनकी ब्रीड लेनी है या इनको ब्रीड रोकनी है तो कैसे करना चाहते हैं। तो बहुत ही सिंपल सा इसमें फंडा है। आप इसको जो खाना दे रहे हैं, अगर आप इसमें प्रोटीन को बढ़ा देते हैं तो वो डेफिनेटली 110% वो लोग ब्रीड पे आ जाएंगे। अगर आपको इसको ऑफ ब्रीड करना है, आपको इसको ब्रीड पे से रोकना है, तो आप इसकी प्रोटीन की मात्रा को कम कर दीजिए। ये सबसे बेस्ट वे है। आपको ना बॉक्स हटाने की जरूरत पड़ेगी। मेरे मेरे बॉक्स में, मेरे सेटअप में बॉक्स हटता भी नहीं है फिलहाल। मैं कॉन्यूर्स की बात कर रहा हूँ, मैं लवर्स वगैरह में मुझे हटाने पड़ते हैं, कॉकटेल में हटाने पड़ते हैं, कॉन्यूर्स में ऐसा नहीं है। आप इनको प्रोटीन बढ़ा दीजिए, ये लोग ब्रीड पर आ जाएंगे। आप इनका प्रोटीन कम कर दीजिए, ये लोग ब्रीड में से ऑफ ऑफ ब्रीड पर आ जाएंगे। और बहुत ही सिंपल मेथड है और नेचुरल, बिल्कुल नेचुरल मेथड है, कोई मेडिसिन की ज़रूरत नहीं है और इससे इनकी इफेक्ट कुछ भी नेगेटिव इफेक्ट नहीं पड़ेगी बर्ड के ऊपर। प्रोटीन बढ़ाना और प्रोटीन कम करना किस तरीके से, उसके ऊपर हम एक डिटेल वीडियो में जो है वज्जू भाई के साथ बना देंगे इसके ऊपर, ताकि आपको पता चले कि भाई किस तरीके से कौन सी चीज़ आपको उनको फीड में देना है और उसको ऑफ सीजन पे किस तरीके से करना है। उसके अलावा अब हम बात करें इनकी एग्स की, तो अंडे जो है वो चार से छः तक का देते हैं। डिपेंड करता है आपने बर्ड्स को ऑफ सीजन में कैसा तैयार किया है। ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि भाई उसकी कंटिन्यूस ब्रीडिंग लेते हैं और उसके बाद जो है वो एक जो अनविलिंग, मतलब जो तैयार नहीं है उस बर्ड से वो लोग ब्रीड लेते हैं, कम बच्चे देते हैं, फिर वो लोग कम अंडे देते हैं, प्रोड्यू प्रोड्यूसन भी कम होगा, अंडे भी कम देंगे, और उसके अलावा फिर जो है वो उसमें से फर्टिलिटी भी कम आएगी, बच्चे भी कम आएंगे, यानी आपको रिजल्ट कुछ नहीं मिलना है। एक या दो बच्चे कॉन्यूर्स के अंदर कोई रिजल्ट नहीं है। आप उसको बर्ड को पहले मैच्योर होने दें, उसका फीडिंग का, उसका डाइट का प्रॉपरली केयर करें, ध्यान दे, और उसके बाद फिर आप उसको ब्रीड पर डालें तो आपको 110% अच्छा रिजल्ट मिलेगा। चार से छः के बीच के अंडे देते हैं और ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट वेरी करता है bird to bird, pair to pair अलग अलग डिफरेंट रहता है। कुछ जो है वो चार में से चार निकलते हैं, कुछ छः में से छः निकलते हैं, कुछ दो भी निकालते हैं। वो काफ़ी चीज़ों के ऊपर इफेक्ट करता है। वो इफेक्ट करता है आपके फीड के ऊपर, इफेक्ट करता है बर्ड्स के ऊपर, उनकी मैटिंग पे, टेम्परेचर पे, ह्यूमिडिटी के ऊपर। ये सारे के सारे चीज़ें जो है वो कंबाइन करके बहुत एक बड़ा इफेक्ट करती है। हर छोटी सी छोटी चीज़ जो है वो एक मेजर इम्पैक्ट रोल करती है। तो चार से छः के अंडे है। इसके अलावा पेरेंट की अगर हम बात करें, कॉन्यूर्स बहुत अच्छा पेरेंट है, वो बच्चों को पालता है अच्छे से और अच्छे से आपको बड़े करके देगा। लेकिन फिर भी अगर आप कॉन्यूर को टेम्ड करना चाहते हैं तो जब उनके पिन फेदर्स आ जाए, जब उनके आईज अच्छी तरीके से ओपन हो जाए, तो उसके बाद सारे बर्ड्स को, यानी कि मान लीजिए कि चार अगर चिक्स दिए हुए तो चारों चिक्स को एक साथ आपको हैंड फीडिंग पे उठाना है। अगर आपने दो उठाए, तीन उठाए और बाकी का एक या दो बर्ड्स आपने रख दिए, तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि वो जो सिंगल या डबल चिक्स आपने रखे हुए हैं बॉक्स के अंदर, ब्रीडिंग बॉक्स के अंदर, उनको पेरेंट खुद ही मार देंगे, वो डैमेज कर देंगे। तो ये गलती ना करें। अगर आपको उठाने हैं तो चारों बर्ड को या आपको जितने भी चिक्स है सबको एक साथ उठाए। मान लीजिए कि बड़े वाला जो पेयर है, जो बड़े वाले चिक्स है वो थोड़े ज़्यादा बड़े हो गए तो भी होल्ड करिए, चारों चिक्स को एक साथ उठाइए, आगे के चिक्स नहीं उठाना है, सबको एक साथ उठाइए, तभी आपके सारे चिक्स बचेंगे।
तो अब दोस्तों वीडियो की आखिरी पड़ाव में है, तो कितने क्लच आते हैं वो हम जानना चाहेंगे फजल भाई से। तो फजल भाई, आ, क्लच कितने आते हैं साल में, कितने क्लच ले सकते हैं?
देखिए नॉर्मली जो है वो आप साल में कॉन्योर्स के मिनिमम थ्री टू फोर क्लच ले सकते हैं, तीन से चार क्लच ले सकते हैं। और अगर आप एवरेज पकड़ें तो एवरेज जो है वो आप पंद्रह, कोई अच्छी पेयर है तो आप पंद्रह की एवरेज पकड़ सकते हैं पूरे साल के चिक्स की, एक पेयर की बात कर रहा हूँ मैं। तो एवरेजली फिफ्टीन चिक्स आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कोई भी अच्छी पेयर से।
पंद्रह?
जी बिल्कुल।
अगर पंद्रह का भी दोस्तों आप एवरेज प्राइस भी अगर गिने थोड़ा बहुत भी, तो आप मंथली मतलब कि ईयरली सेवेंटी से लेके एटी का आपको दोस्तों प्रॉफिट मार्जिन मिल सकता है दोस्तों। और अगर कॉस्टिंग भी निकाल देंगे तो सेवेंटी सिक्सटी का मतलब मंथली पाँच हज़ार रुपये भी आप अगर कमाना चाहते हैं तो एक पेड़ से कमा सकते हैं।
बिल्कुल।
एक पेड़ से पाँच हज़ार रुपये। तो दोस्तों एक अच्छा बिजनेस आइडिया भी आप लोगों के लिए अज्जू भाई आपके लेकर आते हैं। I hope दोस्तों कि ये वीडियो अच्छा लगा होगा। जाते जाते ये लोग हमको वीडियो कंप्लीट नहीं करने देंगे, फिर भी मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। अब अगला वीडियो बहुत informative फिर से फजल भाई से कहेंगे कि आपके लिए अच्छा सा वीडियो लेकर आए। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले से एक्साइटिंग एपिसोड में।